Hello and welcome to Biz Analyst. Biz Analyst एक Tally or mobile application है, जिसमें आप अपना सारा Tally का data अपने mobile पर देख सकते हो, at any point in time, anywhere, घर बेड़े भी, even when आपका Tally बंध है या आपके mobile पर internet नहीं है, यह सारे data आप अपना mobile पर easily देख सकते हो. सबसे पहले जब आप यह app open करते हो, तो आपको dashboard पर आपके key numbers है, at a very high level, आपको यहाँ पर दिखेंगे कि आपका जो भी time period है, उसमें आपका sales purchase कितना हुआ है, receipt payment कितना हुआ है, outstanding क्या है, cash bank balance क्या है, आपके orders क्या है और delivery or receipt note क्या है. नेक्स्ट जब मैं यह sales पर click करता हूँ, तो मुझे यहाँ पर मिल जाएगा कि by default मेरा party wise का sales हो रहा है, within a particular party मेरे जितना भी bill बने है, वो जहाँ पर मुझे मिल गए, within a particular bill मुझे वो bill की complete bill details मिल गई, अगर मुझे यह invoice की copy share करनी है, तो मैं PDF बना के WhatsApp पे या email पे मैं customer को easily set कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं अपना custom logo या signature भी add कर सकता हूँ, जब मैं invoice की copy share कर रहा हूँ, नेक्स्ट यहाँ पर मारे जो सबसे key feature है, कि आप 10 different ways में अपनी sales analysis कर सकते है, जैसे कि अगर मुझे यह देखना है कि मेरे sales person wise क्या sales हो रहा है, तो मैंने यहाँ पर ledger group select किया, within a policy letters मेरे sales person are a avec a sales क्या हो रहा है, within sales person a, मुझे देखना है कि उसने कौन सा stock group सबसे ज़्यादा बेच यहाँ पर मिल गया सो बेजिकली मैं कोई भी पॉमिटेशन कॉंबिनेशन से मैं अपनी से अनलिस्स यहां पर कर सकता हूं मुझे ग्रॉसल्स या नेट सेल्स देखना है तो वो मुझे यहां पर मिल गया मेरे हर एक screen में मुझे यहां पे time period का selection का option मिलेगा चो मुझे जो भी date period का देखना है मैं वो choose करके data देख सकता हूँ next सबसे important feature हर एक business owner के लिए होता है outstanding receivable मुझे देखना है कि मेरा party wise outstanding क्या है party का जो भी credit day से amount set किया हुआ है वो यहां पे देख जाएगा and most importantly party कितने दिन में आपको payment कर रही है मुझे sales person wise outstanding देखना है तो वो भी मैं यहां पे देख सकता हूँ कि मेरे हर एक sales person का कितना outstanding है यह party wise देखना है तो वो भी देख सकते है next मुझे देखना है कि कौन से party ऐसी है जिनोंने मुझे 6 मैने से 3 मैने से पैसा नहीं दिया है तो मैं यहां पे वो selection कर सकता हूँ मुझे उनको एक साथ सबको outstanding reminder भीजना है तो मैं यहां से share button पे click करके send multiple payment reminders पे select करके यहां भी select all किया तो जितने भी customers है चीन का email address मैंने tally में set किया हुआ है उनको मैं single click पे सबको outstanding reminder भीज सकता हूँ मेरे लिए बहुत easy हो गया उन सबसे outstanding follow up का reminder भीजना अट एड़जस्टर single click next अगर मुझे bill wise भी outstanding देखना है तो मैंने यहां पे किसी party में select किया तो मैं यहां पे bill wise भी outstanding देख सकता हूँ और उनको individual भी मैं अगर उनको outstanding reminder भीजना है WhatsApp पे text message भीजना है तो मैं किसी को भी यहां पे बेज सकता हूँ next जो dashboard के बाजू में party की screen है यहां पे basically अगर आप किसी customer को visit कर रहे हो तो यह customer के बारे में आपको जितनी भी information चाहिए वह सारी चीज़ आपको यहां पी मिल जाएगी जैसे के overview में आपको last sale कब हुआ last पैसा कब आया कितने bill बने average bill amount क्या है यह party का month wise क्या sales हो रहा है current outstanding क्या है pending orders क्या है आप अब तक यह party के साथ कितनी meeting आप यापका salesperson कितना meeting कर चुका है वह आपको यहां मिल जाएगा यहां पर यह party को मैंने last कितनी कितनी items बेची है last कब कॉंसे date पे कितनी quantity कॉंसे rate पे बेची हुई है यह सारी चीज़ें यहां पर मुझे मिल गए ताके जब मैं customer के सामने हूं I can give him all the information मुझे किसी को कुछ पुछने की जरूत नहीं पड़ेगी अगर यह party से मैंने कुछ purchase किया हुआ है तो मुझे यहां पर मिल जाएगा यहां पर आई button है at the top जिसके वहां पर मुझे यह customer की जो भी content details मैंने टैली में safe की हुई है वह मुझे यहां पर बिल गए उसका email address, phone number, office का address ताके मुझे किसी को phone करके यह सारी चीज़े पुछने की जरूत थाप पड़े next हमें यहां पर follow up का feature बनाया हुआ है कि अगर यह party मुझे मुझे बोलती है कि आप 2 दिन बात follow up कीजे मैं आपको check का payment कर दूँगा या नया order आपको place कर दूँगा तो यहां से आप follow up reminder भी set कर सकते है और जो भी date और time period का आपने follow up set किया हुआ है वो दिन पर आपको reminder आ जाएगा so becomes very easy for you to do any follow up with the customer from the app itself next यहां पर जो आपको नीचे options दिख रहे है कि अगर मैं एक salesperson हूँ अभी 27 हुआ है मैं यह customer को मिलने गया तो मैं यहां पर check-in कर दूँगा ताके मेरा meeting का start time track हो जाए और जब मीरी meeting खतम हो गए तो मैं यहां से check-out कर सकता हूँ और जो भी comment है मैं यहां पर डाल दूँगा ताके मेरे sales manager है या मेरे director है उनको पता चलेगा कि आज मैंने पूरे दिन में कितनी meetings की कहां कहां की और उनके साथ क्या-क्या बाते हुई है तो वो सारी चीज़े आप यहां पर track कर पाएंगे अगर वो किसी party को मुझे bill बनाके भेजना है तो मैंने यहीं से bill बनाके भेज दे दिया या अगर party ने मुझे कोई payment किया हुआ है तो मैंने receipt की copy यहीं से बना दी और मैंने party को सामने के सामने दे दी next item screen यहां पर मुझे सारी items देखेगी जो मेरे stock में है या मुझे देखना है कौनसी item stock में नहीं है या negative stock में है या below the order level है यह सारी चीज़े मुझे यहां पर मिल गई मुझे item group wise या stock category wise देखना है तो वो भी मैं यहां पर देख सकता हूं and I can drill down all the way again to the item level के मेरा item wise भी stock क्या है next अगर मैं यह particular item पर click करता हूं तो इसका batch wise golden wise stock क्या है यह item का price अगर मैंने tally में set के हुआ तो मुझे यहां पर मिल गया यह item की पूरी sales summary के यह item का total sales कितना हुआ है total quantity कितनी बेची है लास्ट कौंसे rate पे बेची थी minimum maximum rate क्या है selling and purchase rate तो यह सारी चीज़े मुझे यहीं पर मिल गई यह item का month wise sales क्या हो रहा है या month wise purchase क्या है वो मुझे यहां पर मिल गया यह item मैंने कौंसे कौंसे customers को बेची है last कब बेची थी कौंसे rate पे बेची थी total कितनी quantity बेची हुई है यह customer को यह मुझे यहां पर मिल गई यह item मैंने कौंसे कौंसे supplier से खरीती है again last date quantity rate सारी चीज़े मुझे यहां पर easily मिल गई नेक्स्ट है आपकी item report screen जहां पर सारे reports हमने दिये हुआ है so starting with my entries यह basically data entry का ही feature है जो पार्टी की screen में मैंने दिखाया यह सारी entries आप यहां से भी कर सकते हैं और top of it यहां पर हमने और दो भी option दिये हुए है ledger entry, ledger creation and stock item creation आप यहां से ledger और stock item भी create जो भी करेंगे यह सारी चीज़े ट्रैली में automatically create हो जाएगी जितने भी orders यह invoices जो भी entries आपर करेंगे यह ledger or stock items create करेंगे यह सारी entries automatically ट्रैली में create हो जाएगी आपको अलग से कोई special चीज़ करने की ज़रुत दी है next is check in check out report, so आपके जितने भी salesperson है उन्होंने तिन में कितनी meetings की है वह आपको यहां पर पता चल जाएगी so webhav है मेरा नाम तो अगर मैंने आज तीन meeting की है तो वह तीनो meeting consequence है वह मुझे यहां पर पता चल गई उसका check in check out date, type क्या था, exact location क्या था वह यहां पर track हो गया अगर मुझे यह google maps में देखना है, अगर मैं manager हूँ उसका देखना है तो मुझे पता चल गया के इसने तो तीनो meeting एक ही location से की है तो में भी यह customer को मिलने ही नहीं गया है, घर से meeting की है उसने, अगर मुझे यह report send करना है अपने manager को तो मैं यहीं से pdf बना के customers को easily whatsapp कर सकता हूं या email कर सकता हूं कि आज मैंने यह meetings की है, यह मेरा time है और यह मेरे meeting का comment है तो यह productivity के लिए बहुत बढ़िया tool है, अगर आप अपनी salesperson की productivity बढ़ाना चाहते हो, तो easily यह सारी चीज़ा आप यहां से track कर सकते हो next is follow-ups, तो आपके खुद के कितने follow-ups है वो यहां पर आपको easily मिल जाएंगे या किसी और के भी आपको follow-up देखने है तो वो यहां पर आप track पर पाऊगे next यह feature को आप ऐसे task management के तौर पर भी use कर सकते है कि अगर आपको कोई task खतम हो गया या follow-up हो गया है तो आप उसको move to complete कर सकते है जैसे कि मेरे यहां पर मैंने task को complete कर दिया इसलिए completed दिखा रहा है so आप उसको उस तरीके से भी आप use कर सकते है next expenses report so यहां पर आपके direct indirect expenses all the way to the voucher level आप देख सकते है आपके inactive customers कौन से है यह one of the most useful feature है हमारा कि आप यहां पर देख सकते है कि कौन से customer से जिन्नों ने मुझे एक मैने दो मैने छे मैने से order ही नहीं दिया है so I have 55 customers almost 60% of customers जिन्होंने छे मैने से order नहीं दिया है यह customer के साथ मैं easily देख सकता हूं कि उन्होंने consequence items purchase की थी मेरे से in the past and I will contact them again है ताके मैं यह customer से वापस अपना business ला सकूं कि similarly आप inactive items का जो report है वहां पर देख पाएंगे कि कितनी items आपके पास stock में है जिन जो अगें लास तीन मैंने च्छे मैने से सेल नहीं हुई है जो कि शायद आपकी dead stock बन चुकी है तो अगर मुझे देखना है कि मेरे case में 33 item से 40 लाक्स रुपीस का stock है जो च्छे मैने से dead stock के तरक पर पढ़ा हुआ है यह CPU processor है अगर मुझे इसको बेचने तो कि इसको बेचने जाओगा पहले तो उनी customers को जिनों ने मुझसे पहले लिया हुआ है या I might try to return it to the suppliers जिनके पास से मैंने लिया हुआ है तो अगें यह सारी details आपको app में easily मिल जाएगी नेक्स्ट आपका जो ledger report, day book, pending orders, P&L, balance sheet है यह basic reports है जो हमने यहाँ पे दिये हुए है for easy access आप जब यहाँ पे menu पे click करेंगे तो आपको जितनी भी companies आपके tally से mobile पे देखनी है आप यहाँ से easily switch करके वो सारी companies का data देख सकते है within a particular company अगर आपको users add करने है तो आप यहाँ पे users add कर सकते है और अगर किसी particular user को आपको limited permission देना है जैसे के समझो अगर निलेश एक sales person है और मुझे उनको खाली उनके ही customers का data दिखा रहा है तो मैं यहाँ से उनको admin हटा के उनको particular ledger group का ही permission दूगा ताके उनको उनी का ही data द दिखे अज़े लेजर ग्रूप आप यहाँ पे उनको permission stock group wise, go down wise, voucher type wise, screen wise, data entry में कौन से entries वो कर सकते हैं वो सारी चीज़े आप यहाँ से उनको restrict कर सकते हैं and most importantly अगर कोई job छोड़के जाता है आप उनको at any point in time यहाँ से delete कर सकते हैं and on the spot उनके phone से पूरा data wipe off हो जाएगा next हमने काफी यहाँ पे configuration दी हुई है settings screen में कि आपको app कैसे use करना है कुछ चीज़े customize करनी है, logo, signature add करना है, outstanding में चीज़े कुछ settings करनी है तो ऐसे बहुत सरी settings हमने दी हुई है जिसको आप use कर सकते है to customize it the way you want it so overall जो business analyst application है यह उन business owners के लिए है जो अपना business grow करना चाहते है and even for the sales team ताके उनको data visibility मिले and data driven decisions ले सके है, so हमारा application again it is very very useful on a day to day basis जहां पर यह जो dependency है आपकी system पर हो यह accountant पर हो तो वह सारी dependency zero हो जाएगी जैसे ही tally में entry हुई है सारे report आपको यह पर मिल जाएंगे, so आप दुनिया बर में कहीं पर भी हो, you will have complete access of your own data, so that is what business analysis is for, it is a tool to help you grow your business